नमस्कार में जोते खंडेलवार, स्वागत है आप सभी का सर्वोद्य टीवी पर फतेहबाद में कडाके की धंड के साथ आज घना कोहरा चाया रहा वहीं फस्यों पर जमी दिखी धुंद की सफेज चादर वहीं किसान बोले कि यह धंड ग्याहूं की फसल के लिए लाबकारी है ग्याहूं की फसल के लिए धंड नाइट्रोचन का काम करेगी लेकिन विजिबिलिटी जीरो करीब तक पहुँच गई है जिससे बहानों की रफ्तार धीमी हो रही है कडाकी की ठंके साथ फत्याबाद में चाई हुए घने कोहरे ने आज एक तरफ जहां वहानों की रफ्तार रोग दी है तो वहीं दूसरी तरफ किसानों के चेहरे पर मुस्कान ला दी है फसलों पर धुन की सफेज चादर चाई हुई नजर आई तो जीरो विजिबिलिटी के करीब दृष्चे वाले घने कोहरे ने वहान चालकों को मुसीबत में डाल दिया फत्याबाद के किसान नरिंदर कुमार ने बताया कि फत्याबाद में आज घना कोहरा चाया हुआ है और फसलों पर जमा हुई धुन्द काफी फाइदे मन्द है खासकर गेहूं कि फसल के लिए धुन्द की ये सफेज चादर नाइटोजन जैसा काम करेगी और फसल का उत्पादन इस तरह की धुन्द से बढ़ता है दुन्द अधिक होने से उसकी बूनों से फसल की अच्छी पैदावार होती है वही दूसरी तरफ वाहन चालक असलम ने बताया कि अन्य दिनों के मकाबले आज कोहरा अधिक चाया हुआ है जिसके कारण सड़क पर पांच फीट से जादा दूर कुछ नहीं दिखाई दी रहा है ठंड इतनी है कि वाहन चलाना मुश्किल हो रहा है और काम पर जाने की मजबूरी बीच हाथ कपकपा रहे है सड़क पर दुरगतना का खत्रा बना हुआ है इसलिए लोगों से अपील है कि जरूरी ना होने पर दूर्ण में सड़क पर वाहन लेकर ना निकलें तो थोड़ा ना दीरे चलाएं क्योंकि धुन्द में कुछ भी दिखाईन देरा पांच फूट से आगे तो मतलब दूरकर रहें वगरा ना हो तो इसमें बस यह सुझे संदेंगे अपने वाहन थोड़ा दीरे चलाएं और देखके चलाएं किसे दिख बड़ें है आगे कुछ दिखाई न ही हिए और आगे कुछ ज्यादा थंड धाखे ऑग तो क्तुने धुन्द है आगे कुछ दिखाई नहीं तया है अभी तो अराम से आरहे हैं, हम फुला गाउं से कम से का आदा गंटर लगयों के मारते होते होते हैं, दो किलो मेटर कर रस्तार दे गंटे में तैके हमें, नुकसान दायक तो ये इंसानों के लिए है, जिए भी पांच फुट सागे कुछ दिखाई ने जे रहा, लोग अपने